चोथा अध्याय इंद्र आदी देवताओं द्वारा देवी की स्थुती दिहान सिद्धी की इक्षा रखने वारे पुरुष जिनकी सेवा करते हैं तथा देवता जिनें सब और से गेरे रहते हैं उन जया नाम वाली दुर्गा देवी का मैं ध्यान करता हूँ उनके श्री अंगो की आभा काले मेग के समान शाम है वे अपने कटाक्षों से शत्रू सम्हों को भैप्रदान करती हैं उनके मस्तक पर आबद चंद्रमा की रेखा शोभा पाती है वे अपने हाथ में शंक, चक्र, कृपान और तरशूल धारन करती हैं उनके तीन नेत्र हैं वे सिंग के कंदे पर चड़ी हुई हैं और अपने तेज से तीनों लोगों को परिपूर्ण करती हैं रिशी कहते हैं अत्यांत पराकर्मी दुरात्मा महिसासुर तथा उसकी दैत्य सेना के देवी के हाथ से मारे जाने पर इंद्र आदी देवता प्रणाम के लिए गरदन और कंदे चुका कर उस भगवती दुर्गा का उत्तम वच्चनों द्वारा स्तवन करने लगे उस समय उनके सुन्दर अंगों में अत्यांत हर्ष के कारण रोमांच हो आया था देवता बोले संपूर्ण देवताओं की शक्ती का स्वमुदाय ही जिनका स्वरूप है तथा जिन देवी ने अपनी शक्ती से संपूर्ण जगत को व्याप्त कर रखा समस्त देवताओं और महरशियों की पूजनिया उन जगदंबा को हम भक्ती पूर्वक नमशकार करते हैं वे हम लोगों का कल्यान करें जिनके अनुपप्रभाव और बल का वर्णन करने में भगवान शेशनाग प्रमाजी और महादेव जी भी समर्थ नहीं हैं वे भगवत समस्त देवताओं और देत्यों के समक्ष युद्ध में पूर्वक नमशकार करते हैं वे हम भगवती दुर्वक नमशकार करते हैं देवी आप संपूर्ण विश्व का पालन कीजिए देवी आपके इस अचिंतन्य रूप का असुरों का नाश करने वाले भारी पराकर्म का तता समस्त देवताओं और देत्यों के समक्ष युद्ध में प्रकट किये हुए आपके अद्बुत चरित्रों का हम किस प्रकार वर्णन करें आप संपूर्ण जगत की उत्पत्ती में कारण हैं आप में सत्व गुण, रजोगुण और तमोगुण ये तीनों गुण मौज यह समस्त जगत आपका अंश भूत है क्योंकि आप सबकी आदि भूत एव्याक्ता पराप्रकटी हैं देवी संपूर्ण यग्यों में जिसके उच्चारण से सब देवता त्रिप्ति लाभ पाते हैं वहस वहाँ आप ही हैं इसके अतेरिक्त आप पित्रों की भी त्रिप्त स्वरूपा हैं समस्त दोशों से रहित जितेंद्रिय तत्व को ही सार वस्तू मानने वाले तता मोक्ष की अभिलाशा रखने वाले मुनिजन जिनका अभ्यास करते रहते हैं वह भगवती पराविध्या आप ही हैं आप शब्द स्वरूपा हैं अत्यंत निर्मल रिगवेद यजुरवेद और उदगीत के मनुहर पदों के पाट से युक्त सामवेद का आधार आप ही हैं आप देवी त्रई और भगवती हैं इस विश्व की उत्पत्ती और पालन के लिए आप ही वारता के रूप में प्रकट हुई हैं आप संपूर्ण जगत की घोर पीड़ा का न पार उतारने वाली नौका रूप दुर्गा देवी भी आप ही हैं आपकी कहीं भी आ सकती नहीं है कैठप के शत्रू भगवान विश्व के वक्ष स्तल में एक मात्र निवास करने वाली भगवती लक्ष्मी तथा भगवान चंद्र शेखर द्वारा सम्मानित गौरी देव देवी आप ही हैं आपका मुख मंद मुस्कान से सुशोवित निर्मल पून चंद्रमा के बिंब का अनुकरन करने वाला और उत्तम सुवन की मनुहर कांती से कमनिये है तो भी उसे देख कर महिसासुर को क्रोध हुआ और सहसा उसने उन पर प्रहार कर दिया यह बड़े आश क्राल हो उठा तब उसे देख कर जो महिसासुर के प्राण तुरंत ही नहीं निकल गए यह उससे भी बढ़कर आश्चर्य की बात है क्योंकि क्रोध में बरे हुए यम्राज को देख कर भला कौन जीवित रह सकता है एदेवी आप प्रसन्न हों परमात्मा स्वरूपा आपक क्योंकि महिसासुर की अविशाल सेना छड़ मर में आपके कोप से नश्ठ हो गई है सदा अव्युद्य ब्रदान करने वाली आप जिन पर प्रसन्न रहती हैं वे ही देश में सम्मानित होते हैं उन्ही को धन और यश्च की प्राप्ती होती है उन्ही का धर्म कभी शिथिल नहीं होता और वे ही अपने हश्ट पुष्ट स्त्री पुरुत्र और भृत्यों के कारण धन्य माने जाते हैं देवी आप ही की किरपा से पुन्या आत्म पुरुष प्रति दिन अत्यंत्र शधा पूर्वक तदा सब परकार के धर्मान वुकूल कर्म करते हैं और आपके प् स्मरन करने पर सब प्राणियों का उभ्य हर लेती हैं और स्वस्त पुरुष द्वारा चिंतन करने पर उन्हें परम कल्यान मई बुद्धी प्रदान करती हैं दुख दारिद्रता और भ्य हरने वाली देवी आपके सिवा दूसरी कौन है जिसका चित सब का उपकार करने के सदा ही दयाद्र रहता हो इन राक्षनसों के मारने से संसार को सुख मिले और यह राक्षस चिरकाल तक नर्क में रहने के लिए भले ही पाप करते रहे हों इस समय संग्राम में मृत्यू को प्राप्त होने पर स्वर्ग लोक में जाएं निश्चे ही यही सोच कर आप समस्त असरों को दृष्टी पात मात्र से ही भस्म क्यों नहीं कर देती इसमें भी एक रहस्य है यह शत्रू भी हमारे शत्रों से प्रवित्र होकर उत्तम लोकों में जाएं इसी प्रकार उनके प्रती भी आपका विचार अत्यंत उत्तम रहता है खडग के तेज पुंजगी भयंकर दीपती से और आपके तरशूल के अगरभा की धनी भूत प्रवा से चौंधियाकर जो असरों की आँखे फूट नहीं रही हैं उसमें कारण यही था कि वे मनुहर रश्मियों से युक्त चंद्रमा के समान आनंद प्रदान करने वाले आ देवी आपका शील दुराचावियों के बुरे वर्ताब को दूर करने वाला है साथ ही यह रूप ऐसा है जो कभी चिंतन में नहीं आ सकता और जिसकी कभी दूसरों से तुलना भी नहीं हो सकती तथा आपका बल और पराकर्म तो इन दैट्नों को भी नाश करने वाला है जो कभी देवताओं के पराकर्म को भी नश्ट कर चुके थे इस परकार आपने शत्रूं पर भी अपनी दया ही प्रकट की है वर्दायनी देवी आपके इस पराकर्म की किसी के साथ तुलना नहीं हो सकती और शत्रूं को भैदेने वाला एवं अत्यंत मनोहर ऐसा रूप भी आपके सिवा और कहां है हिर्दयमे कृपा, युद्ध में निश्टुर्था ये दोनों बाते तीनों लोप में केवल आप में ही देखी गई है मात आपके शत्रूं का नाश करके इस समस्तर्त लोकी की रक्षा की है इन शत्रूं को भी युद्ध फूमी में मार कर स्वर्ग लोक में पहुँचाया है तथा उन मद्दैवत्यों से प्राप्त होने वाले हम लोगों के भैको भी दूर कर दिया है आपको हमारा नमस्कार है देवी आप शूल से हमारी रक्षा करें अंबिके आप खडग से भी हमारी रक्षा करें और घंटा की ध्वनी और धनुष की टंकार से हम लोगों की रक्षा करें चंडिके पूर्व, पक्षिम और दक्षिर दिशा में आप हमारी रक्षा करें तथा इश्वरी अपने तर्शूल को घुमा कर आप उत्तर दिशा में भी हमारी रक्षा करें तीनों लोकों में आपने जो परम सुन्दर और अत्यंत भयंग कर रूप विचरते रहते हैं उनके द्वारा भी आप हमारी इस भूलो की रक्षा करें अंभी के आपके करपलवों में शोभा पाने वाले खडग, शूल और गदा आदी जो जो भी अश्त्र हों सब के द्वारा आप हमारी सब और से रक्षा करें रिशी कहते हैं इस प्रकार जब देवताओं ने जगन माता दुरगा की स्तुती की और नंदनवन में दिव्य पुष्पों एमम गंद चंदन आदी के द्वारा उनका पूजन किया फिर सबने मिलकर भगती पूरवक दिव्य धूपों की सुगंद निवेदन की तब देवी ने प्रसन्य वदन होकर प्रणाम करते हुए सब देवताओं से कहा देवी बोली देवताओं तुम लोग मुझसे जिस वस्तु की अभिलाशा रखते हो उसे मागो देवताओं बोले भगवती ने हमारी सब इच्छाएं पूर्ण कर दी हैं अब कुछ भी बाकी नहीं है क्योंकि हमारा यह शत्रु महिसा सुर मारा गया है महेश्वरी इतने पर भी यदि आप हमें और वर देना चाहती हैं तो हम जब जब आपका स्मरण करें तब तब आप दर्शन देकर हम लोगों के महान संकट दूर कर दिया करें तथा प्रसन्न मुखी अंबिके जो मनुष्य इन स्तोत्रों द्वारा आपकी स्तुती करें उसे वित्त, समरिधी और बैवब देने के साथ ही उसकी धन और स्त्री आदि संपत्ती को भी बढ़ाने के लिए आप सदा हम पर प्रसन्न रहें रिशी कहते हैं राजन देवताओं ने जब अपने तथा जगत के कल्यान के लिए भद्रकाली देवी को इस प्रकार प्रसन्न किया तब वे तथास्तु कहे कर वहां से अंतरध्यान हो गई वोपाल इस प्रकार पूर्वकाल में तीनों लोकों का हिद चाहने वाली देवी जिस प्रकार देवताओं के शरीरों से प्रकट हुई वह सब कता मैंने तुम्हे कह सुनाई अब पुन्हें देवताओं का उपकार करने वाली वे देवी दुष्ट दैत्यों तथा शुम्ब निशुम्ब का बद्ध करने और सब लोगों की रक्षा करने के लिए गोहरी देवी के शरीर से जिस प्रकार प्रकट हुई थी वहे सब प्रसंग मेरे मूँ से सुनो, मैं उसक तुमसे यथावत्वर्णन करता हूँ इस प्रकार श्री मारकंडे जी पुराण में सार्वनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्तम में शक्रादिस्तुति नामक चौथा अध्याय पूर्ण हुआ बोलो देवी मैया की जैशुम्ब इसी प्रकार की अन्यव्रत एव पूरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्मला प्राप्त कर सकें